Hello everyone, welcome back to our YouTube channel DesiStations. Desi stations इस वीडियो में आपको लेकर आए हैं खूबसूरत से Gorai Beach पर। आगे सुंदर से समुंदर का नज़ारा, पीछे रॉक स्ट्रक्चर्स और उसके बीच में नारियल के पेड़। समुंदर का ये नज़ारा बहुत ही औसम है। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि मुंबई के लोगों की लाइफ काफ़ी crowded और बिजी होती है। ऐसे में वीकेंड्स में अपने लिए मी टाइम निकाल कर आप Gorai Beach में एंजॉय कर सकते हैं। इस डेस्टिनेशन पर विजिट करने पर ये जगह आपको काफ़ी पीसफुल और स्टेबल फील हो सकती है। सनडाउनर्स के लिए Gorai Beach विजिट करना काफ़ी कूल वाइब्स देता है, क्योंकि यहाँ पे बड़े-बड़े दो तीन रेस्टोरेंट हैं जहाँ पे शाम का एनवायरनमेंट काफ़ी अच्छा होता है। शाम के समय यहाँ के ये रेस्टोरेंट और भी खूबसूरत हो जाते हैं। यहाँ पे लाइव म्यूज़िक, खूब सारी मस्ती और धमाल होता है। इवन यहाँ पे डिनर के लिए बहुत लंबी वेटिंग भी रहती है। क्योंकि हम मॉर्निंग के टाइम में गए थे, अभी यहाँ पे ज़्यादा भीड़ नहीं थी और हमने यहाँ पे अपना ब्रेकफास्ट लिया। समुंदर से चलने वाली ठंडी ठंडी हवा और लहरों की कलकल आवाज़ के बीच में अपना फूड टाइम एंजॉय करना काफ़ी कूल वाइब देता है। हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आप यहाँ कब विज़िट करने वाले हैं। Gorai Beach विज़िट करने के बाद अब हम आगे बढ़ रहे हैं यहाँ पे बने हुए शांति के प्रतीक पगोड़ा की ओर। पगोड़ा पहुँचने के कुछ देर पहले ही आपको अपनी गाड़ी यहाँ पार्क कर देनी है। उसके बाद आपको यहाँ से पैदल ही आगे बढ़ना है। पगोड़ा में एंटर करने के लिए आपको कोई भी एंटर टिकट नहीं लगेगी। बस आपको यहाँ विजिट करने के लिए यहाँ की टाइमिंग्स का ध्यान रखना है। ये मॉर्निंग सिक्स से इवनिंग सिक्स तक खुला रहता है। पगोड़ा का स्ट्रक्चर काफ़ी beautiful है। एंट्री में ही आपको दो बड़े शेर दिखेंगे और इसका गेट भी बेहद खूबसूरत है। चलिए आगे बढ़ते हैं। पगोड़ा मेनली बुद्धिस्ट धर्म के लोगों के द्वारा बनवाया गया है। यहाँ शांति, समर्पण और ध्यान का वातावरण होता है। ये एक बुद्धिस्ट टेम्पल है जो मेडिटेशन पर फोकस करता है। यहाँ मेनली वाइट मार्बल्स का यूज़ किया गया है जो इसे और भी खूबसूरत बनाता है। दोस्तों, I hope कि आपको आज का इस beautiful Gorai Beach और पगोड़ा पे वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल DesiStations को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। हम इस चैनल पर इसी तरह के नए-नए ट्रैवल डेस्टिनेशन पर वीडियोस बनाते रहते हैं।